जिन्दगी के कुछ किस्से करीब बहुत है। जिन्दगी के कुछ किस्से करीब बहुत है और जिन्दगी गुजरी अजीब बहुत है और इसमें एक शब्द है नजीब नजीब का मतलब पता है यहां किसी को नजीब का मतलब बहुत है शरीफ तो जिन्दगी के कुछ किस से करीब बहुत हैं जिन्दगी गुजरी अजीब बहुत है और इस समाज के उसूलों के खौफ में जीता है इस समाज के उसूलों के खौफ में जीता है और दुनिया कहती है बंदा नजीब बहुत है कि बदनामी मिले उसे जिन्दगी में ये खुदा करे बदनामी मिले उसे जिन्दगी में ये खुदा करे जुदाई सहे उसकी रूँ कोई ऐसी खदा करे बदनामी मिले उसे जिन्दगी में ये खुदा करे जुदाई सहे उसकी रूँ कोई ऐसी खदा करे हमारे जजबातों को तो कर दिया उसने राख हमारे जजबातों को तो कर दिया उसने राख हमारे दिल को रहा करने का ये एहसान हम पर अदा करे कि हमारे जजबातों को तो कर दिया उसने राख हमारे दिल को रहा करने का ये एहसान हम पर अदा करे और मैं तुम था, तुम था, तुम मैं नहीं थे, इस बात को सोचकर तु जिन्दगी भर रोया करे, और तेरी दोस्ती का एहसान नहीं चाहिए मुझे, जो सहा इश्क का दर्द मैंने, वो दर्द तु भी सहा करे, कि तेरी दोस्ती का एहसान नहीं चाहिए मुझे, जो सहा इश्क का दर्द मैंने, वो दर्द तु भी सहा करे, और ये सुनिएगा, कि तेरी मुस्कान की खातर एक टांग पर नाचे थे हम, तेरी मुश्कान की खातर एक टांग पर नाचे थे हम एक वक्त था जब अपने यारों में वर्साचे थे हम कुछ चमतकार वो खुदा अपकी मर्तबा करे हमारे गुरूर को चकना चूर किया उसने हमारे गुरूर को चकना चूर किया उसने खुदा उस पर कहर बर्पा करे कि ये कैसी मुश्किल है यारों ये कैसी मुश्किल है यारों कभी गले लगाए कभी जटक दिया करे ये कैसी मुश्किल है यारों कभी गले लगाए कभी जटक दिया करे यारों उससे कहो ये किस्सा एक तरफा करे और आगरी दो लाइन के हमारा मसला ये है कि हम बहल जाते हैं आसानी से हमारा मसला ये है कि हम बहल जाते हैं आसानी से उससे कहो ठुकरा दे बहलाया ना करे इलतजा हो तेरी तो नज़्दीक तेरे कुछ और देर रहूं इलतजा हो तेरी तो नजदीक तेरे कुछ और देर रहूं खुशी मिले तुझे अगर तो जुल्म तेरे कुछ और देर सहूं खुशी मिले तुझे अगर तो जुल्म तेरे कुछ और देर सहूं और समझदार को इशारा काफी नहीं है इस दोर में समझदार को इशारा काफी नहीं है इस दोर में तू समझे कल्मा गालिब गा तू समझे कल्मा गालिब गा, मैं अपने जज़बातों में शेर कहूं कहूं मैं तुझे चांद कहूं मैं तुझे चांद या तुकडाए अबर कहूं कहूं मैं तुझे चांद या तुकडाए अबर कहूं बेचैनी है तु मेरी कैसे मैं तुझको सबर कहूं बेचैनी है तु मेरी कैसे मैं तुझको सबर कहूं और कहने को तो वजा है तु जिन्दगी की कहने को तो वजा है तू जिन्दगी की सच लिखना हो मुझको सच लिखना हो मुझको तो तुझको मैं अपनी कबर कहूँ एक एक छोटा दा शेहर है अगर समझ में आया तो बताना क्योंकि बहुत मुश्किल समझ में आता है ये लोगों को पूछ लेना नहीं समझना है तो खुद से खुद से खुद तक हो गई बसर जिंदगी खुद से खुद तक हो गई बसर जिंदगी अब तो आईने में भी अंजान नजर आता है खुद से खुद तक हो गई बसर जिन्दगी अब तो आइने में भी अंजान नजर आता है और बहुत सराती है मेरे महल को ये दुनिया उस महल की खिड़की खोलूं तो वो मकान नजर आता है जिन्दगी में फिर एक मोड आया है जिन्दगी में फिर एक मोड आया है मंजिल का फिर दिखा एक दुन्दला ससाया है पर अब डर लगता है न उमीदों से पर अब डर लगता है न उमीदों से न जाने कभी ये रास्ते जंगलों में तब्दील हो जाएंगे न जाने कितने अर्मानों को बेरैमी से डुबाएंगे रुकना तो मुनासिब नहीं है इन रहा पर खो चुका हूँ बहुत कुछ इन रास्तों पर आकर बस इसी कश्मकश में अब दिन निकल जाता है कि क्या लोग सही कहते हैं कि करो वही जो तुमारा दिल चाता है क्या लोग सही कहते हैं कि करो वही जो तुमारा दिल चाता है और कुछ तो मकसद होगा इस दुनिया में आने का वरना वो खुदा क्यों तकल्लूफ करता हमें बनाने का पर क्या खूब मज़ा आता जो वो साथ में एक पैगाम भेज देता क्या खूब मज़ा आता जो वो साथ में एक पैगाम भेज देता या बनाने से पहले ही जान ले लेता पर जिन्दगी इसी का नाम है लोग तो यही फरमाते हैं जिन्दगी इसी का नाम है लोग तो यही फरमाते हैं और ये कहने के बाद अपनी फर्यादें सुनाते हैं और खैर मेरा क्या है मैं तो एक मुसाफिर हूँ मेरा क्या है मैं तो एक मुसाफिर हूँ पर कुछ लोग हैं इस बस्ती में जिनके लिए मैं काफिर हूँ और आखरी बंकती कि दिन बदिन जिन्दगी बसर हो ही जाएगी दिन बदिन जिन्दगी बसर हो ही जाएगी और वो कहा है न एक शायर ने कि बैठे हैं किनारे पे कभी ना कभी तो लहर आएगी